Good morning class third this is your second video of chapter no.1 Means of Communication Last video में हमने पढ़ा था कि Communication किस तरह से की जाती है और जो Early Man होते थे वो Communication किस तरह से करते थे हमने Modern Communications के बारे में पढ़ा था Personal Communication के Means के बारे में पढ़ा था और Mass Communication के तरीके क्या होते हैं किस के थू हम बात कर सकते हैं Mass Communication कर सकते हैं पड़ा साँ अब हम आगे पर चैप्टर कंचीनियों करते हैं मेलिंगा लैटर लैटर केन बी सेंट बाइ पोस्ट कार्ड इन इन्लेंड लैटर्स अगर हमें किसी दूसरी कंट्री में लैटर सेंट करना है तो उसको हम कहते हैं और एरोग्राम एक स्टैंप टाइप होते है जिसके थूर हम किसी और कंट्री में वो लैटर जो हमारा वो सेंट कर सकते हैं स्टैंप है टोपीट आफ अगर लाटर होता है उस पर लगनी इंपोटन होते हैं तक बीवह ज़िए लैटर होते हैं जो पोस्ट कें जाता है स्टैंप जो होते हो हमें पोस्ट आफिस से इजीली मिल जाती है every letter carries the address of the person to whom the letter is being sent और जिसको भी letter पहुँचाया जा रहा है वहाँ पर उसका address होता है और जो भेजता है उसका भी address होता है जिसको भेजना है वो letter उसका address हर letters पर मिलता है ठीक है pin code होता है उस पर और postal index number letters पर mention होना important होता है इन इंडिया pin codes have six digit और इंडिया में pin codes के कितने digit होता है छे digit का pin code होता है इसमें आपको बताना है कि what is your pin code of your city आप इसको fill करोगे ठीक है आपकी city का आपकी जहां पर रहते हो इसका pin code क्या है यहां पर आप fill करोगे वो we can post our letters in the red post box और हम अपना letter कहां post करते हैं red post box में अपना letter post करते हैं जो की बहुत सारी जगा पर available होता है every day the postman collects all the letters from the post box and takes them to the nearest post office where they are sorted out and sent to their respective destinations और सारे postman जो होते हैं वो उस post box से post letters को collect करते हैं अपने past के post office में पहुचाते हैं फिर वहां से वो सारे क्या करते हैं जहां जहां इनको पहुचाना होता है उस जगह पहुचाते हैं ठीक है the mail van takes the letter to the railway station or airport और mail van जो होती है वो letters अगर हमें internationally किसी और country में या किसी और जगह letter पहुचाना है तो फिर वो जो mail van होती है वो letters को लेके जाती है airport या railway station पर और वो फिर वहां से जो letters होते हैं वो भेज़े जाते हैं letters are taken to different places by bus train or airplane letters जो है वो अलग अलग जगह जा सकते हैं different mode से like वो जा सकते हैं bus से जा सकते है train से airplane से वी नीड to send letter quickly we use the speed postcard और हमें अपने letter जल्दी पहुचाना है तो हमें speed postcard का use करना होता है we can also send letters by the career service और हम अपना जो इस letter है वो career service के थुरू भी send कर सकते हैं if we send letters through the registered post they reach the correct destination quickly और हम पोस्ट अपनी अच्छी तरह से बिलकुल प्रॉपर रजिस्टर करते हैं तो फिर जो हमारा letter हो कम टाइम है और जल्दी जिस जगह जाना होता है उस जगह पहुच जाता है अब हम आगे बात करेंगे कि animals जो होता है वो एक दूसरे से कैसे communicate करते हैं जिसे हम लोग इंसान जो होता है वो बात कर लेते हैं message कर लेते हैं अब animals कैसे communicate करते हैं animals might not be able to speak but they also need to communicate animals होते हैं वो बोल नहीं सकते हैं but उनको भी जरुवत होते हैं कि वो communication मतलब एक दूसरे से कैसे communicate करने हैं उनको भी communicate करने की need होती है but अब देखो in fact animals have their own special ways of communicating animals का उनको खुद का कोई special तरीका होता है तो अगर वो खुश होते हैं तो अपनी पूच को हिलाता है और अगर गुसा आता है या उनको कुछ चाहिए होता है तो बाग करता है तो बहुते हैं तो उनकी different, उनकी special, special तरीका और उनका खुद का बातचीत करने का, communicate करने का, ठीक है? Animals and birds often vary on non-verbal forms of communication, such as calls on non-vocal outbursts like the slap of a dolphin's tail on the water. देखो, and to use chemical cues to help guide their movement as well as for other activities like telling a friend from an enemy or connecting with new friends. अब देखो, end के, जो होती है, वो क्या करते है, मतलब, जो end को आपने देखा हो, उसको पर एक antenna होता है, तो वो guide करते हैं अपने movements को, अगर कोई और भी activity से करने होती है, तो अपने friend को या अपने दुस्मन की जो भी इसको information होती है, वो दूसरे अपने friend तक पहुंचाती है, जिसे bees dance when they find nectar, जब bees जो होती है, जो नेक्टर find करते हैं, वो dance करती है, other bees get know about the source of nectar, और दूसरे जो भी पता चल दाता है, वो nectar जो होता है वो उसने कहां से मिला, chimpanzees greet each other by touching hands, और chimpanzees क्या करते हैं, दूसरों से क्या करते हैं, hand shake करते हैं, हाथ मिलाते हैं, elephant shows affection by entering their trunks, और elephants कैसे बात करते हैं, कैसे comment करते हैं, वो अपनी trunk से मिल्लब सून से अपनी आवाज करते हैं, gorillas stick out their tongues and show anger, और gorillas क्या करते हैं, गुस्सा अपना कैसे निखाता है, वो अपनी जीव को बहार निकालता है, kangaroo thump their hind legs to warn other of danger, और kangaroo क्या करते हैं, वो अपने hind legs and jump करते हैं, अब किसी खत्रे के बारे में बताने के लिए, अब next हमारा new methods of communication, अब communication के नए methods क्या हैं, उसके बारे में करते हैं, अब satellite के through communication कैसे कहें जाता है, अब artificial satellite help in the long distance communication, artificial satellites जो होते हैं, वो long distance communication करने में help करते हैं, जीसे कि हमारी Earth से satellite जाता है, तो तक इंडल में Yeं रही होरा निस थो जानकारी चुंहां में आप शूर्य कंवा से करते हुआइश वहने हं तक ट्रॉया से दीवास के इंडिकास को साथ टीवी पे और डिफेंट पार्ट में निखाता है थेक है like world में किसी भी जगा पर for example we can watch a tennis match और a cricket match being played in any part of the world अब देखो किसी भी पार्ट में हमें world के किसी भी पार्ट में कोई कोई match चल रहा है tennis match चल रहा है कुस भी game चल रहा है सेटलाइट के थूई जब जाती है तो उसके थूँ हम क्या कर सकते हैं उसकी हेल्प से हम किसी वर्ल्ड में किसी जगा पर कोई में चीज वेल हुआ है 때문에 हम लाइट जेख सकते हैं इंटरनेट कनेक्टिंग देख सकते हैं यूज़ के से, computer are the, are one of the most, one of the latest means of communication, computer जो है वो, latest means, latest तरीका है, communicate करने का, the internet which has become very popular today, connects computer in different parts of the world, अब, internet जो है, बहुत ही, सब लोग यूज़ करते हैं, आज, अब के time पे, और internet की help from किसी से भी कभी भी, कहीं पे भी बात कर सकते हैं, ठीक है, अच्छा है, हो बोर्ड में कहीं पर भी हो, जो कि हमारी किसी another person से help करने में भी, बात करने में मदद करते हैं, और हम उसको mail कर सकत हैं, ठीक है, email help, help us send message quickly at time of the day, आनि time of the day, और emails जो हैं, वो किसी भी time message करने के लिए, हमें help करते हैं, किसी भी time message कर सकते हैं, ठीक है, आनि emails की help से, ओकी, ग्लास आपका छेप्टरहें पे finish होता है,